Computer education का यह हमारा सेकेंड पार्ट है। इस वीडियो में हम जानेंगे input और output device के बारे में। Input Device वे डिवाइस होती हैं जिसके द्वारा computer को कोई डेटा प्रोवाइड कराई जाती है या फिर कोई इंफॉर्मेशन दी जाती है। Output device वे डिवाइस होती हैं जिसके द्वारा computer से कोई डेटा व इंफॉर्मेशन ली जाती है। पहले हम बात करते हैं Input Device के बारे में। Input Device में सबसे पहले आता है कीबोर्ड। इसकी सहायता से हम computer को निर्देश देते हैं। कीबोर्ड का मुख्य उपयोग टेक्स्ट लिखने के लिए किया जाता है। एक computer के कीबोर्ड में बहुत सारे लेटर्स, नंबर्स, सिंबल्स और कमांड होते हैं। आजकल मार्केट में बहुत सारे कीबोर्ड आ चुके हैं। यह एक Input Device है। अगला है माउस। माउस एक Input Device है। यह एक पॉइंटिंग डिवाइस है। माउस का इस्तेमाल मुख्य रूप से computer स्क्रीन पर डिफरेंट आइटम को चुनने तथा उन्हें खोलने एवं बंद करने में किया जाता है। माउस के अलग-अलग मॉडल्स होते हैं जिनमें कि अलग-अलग फीचर्स और कनेक्टिविटीज़ होते हैं, लेकिन सभी माउस मॉडल में दो बटन और एक स्क्रॉल बार व्हील होते हैं। थर्ड है हमारा स्कैनर। स्कैनर एक Input Device है। computer डेटा या इंफॉर्मेशन को डिजिटल में बनाता है, इसलिए इमेज, डॉक्यूमेंट, टेक्स्ट को स्कैनर डिजिटल फॉर्मेट में कन्वर्ट करके computer में सेव करता है। अगला है फोर्थ नंबर जॉयस्टिक। जॉयस्टिक एक Input Device होता है जिसका उपयोग हम वीडियो गेम को कंट्रोल करने के लिए करते हैं। जॉयस्टिक में एक बेस होता है और एक स्टिक होता है जिसे किसी भी दिशा में घुमाया जा सकता है। Input Device में अगला है हमारा माइक्रोफोन। माइक्रोफोन का प्रयोग computer में साउंड को input करने के लिए किया जाता है। लैपटॉप और टैबलेट में माइक्रोफोन इनबिल्ड होता है और डेस्कटॉप में इसे साउंड कार्ड के जरिए जोड़ा जाता है। अगला है हमारा मैग्नेटिक इंक कार्ड रीडर। इसको शॉर्ट में एम आई सी आर भी बोला जाता है। इसका उपयोग आपने देखा होगा बैंकों में अधिक होता है। चेक क्लियरेंस में किया जाता है। ये कोड के नीचे एक लाइन में लिखा होता है जिसे पकड़ने के लिए एम आई सी आर कोड का उपयोग किया जाता है।
Input Device में अगला है हमारा बारकोड रीडर। बारकोड रीडर का प्रयोग प्रोडक्ट के ऊपर छपे हुए बारकोड को पढ़ने के लिए किया जाता है, इसलिए यह भी बारकोड रीडर Input Device में आता है। जब भी आप कभी मॉल में शॉपिंग वगैरह करने जाते हैं, जो प्रोडक्ट में टैग लगा होता है उसको यह रीड करता है। अगला है हमारा O M R. O M R भी एक प्रकार का Input Device है जिसे ऑप्टिकल मार्क रीडर कहते हैं, जिसका उपयोग किसी भी परीक्षा की उत्तर पुस्तिका को जांचने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। अब हम बात करते हैं आउटपुट डिवाइसों के बारे में, जिसमें पहला है हमारा मॉनिटर। मॉनिटर एक Output Device है। इसको विजुअल डिस्प्ले भी कहा जाता है। ये देखने में टीवी की तरह होता है। मॉनिटर एक सबसे महत्वपूर्ण Output Device होता है। इसके बिना computer अधूरा है। अगला है हमारा प्रिंटर। प्रिंटर भी एक प्रकार का Output Device है जो computer से प्राप्त जानकारी को कागज़ पर छापता है और कागज़ पर आउटपुट की यह प्रतिलिपि हार्ड कॉपी कहलाती है। अगला है हमारा स्पीकर। स्पीकर भी एक प्रकार का Output Device है जिसका उपयोग computer से कनेक्ट करके ध्वनि को सुनने के लिए किया जाता है। इसके अलावा कुछ ऐसे भी डिवाइस हैं जो Input आउटपुट दोनों का कार्य करती हैं, जैसे कि यूएसबी। यूएसबी डिवाइस से computer में डेटा को Input भी कर सकते हैं और आउटपुट भी कर सकते हैं। इसी तरह सीडी डिवाइस भी होते हैं।